हलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक टो और चनल अत्रियास के मिलों की चनल में अब सभी लोग का स्वागत है आशक रहते हम सभी लोग अच्छी होंगे जहां भी होंगे स्वास्ट होंगे तो आज हम बनाने जा रहे कठल की सब्जी बिल्कुल चिकन के जैसे हम बनाएंगे जो के जिद्धा का पेस्ट है साथी में यहापे पेयाज और टामाटर को आड़ कर दिया है और इसका एच्छ हो में एक पेस्ट रही कर लेंगे तो मैंने एक पैन में ले लिए हैं कठल आपनी भी है तो पानी के साथ हमिए इसको बईल कर लेना है तो यहाँ पर थोड़ा सा आ मग डाल देंगे और थुरा सा हल्दी भी डाल देंगे ताकि ऐसे से सॉफ्ट हो जाए और यह खाने में पर बहुत बढ़िया लगे और अगर आप लोग में चैनल पर नहीं है तो ज़रू से चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले बैल है और आल हुआ जो कटल है हमारा वो भी बॉयल हो गया अच्छे से तो एक कटाई में हम ले लेंगे सरसों का तेल इसमें हम डाल देंगे पहले थोड़ा सा एलाइची साथ ही में डाल देंगे जीरा सुखी वाले लाल मिर्ची तेज पत्ता थोड़ा सा हींग और अब यह मे हो जाता है हम इसमें डाल देंगे मिक्षेर किया हुआ प्यास टमाडर हरी मिर्ची रादवक का पेस्ट आप चाहें तो लसन का जो पेस्ट है वह भी इसमें बना सकते हो लेकिन लेसन थुरा साब साबूत डालोगे रहा जब आप इसको खाओगे चावले रोटी के साथ तो नमक आप अपने सब्जी के क्वांटिटी और अपने टेस्ट के अकोडिंग ले सकते हैं साथ ही मैं हम इसमें अट कर देंगे लाल मिर्ची पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर कलर के लिए जीर्या पाउडर धनिया पाउडर और डालेंगे गरम मसाला तो यहां अच्छे से मिक्स कर देंगे मसालों को भी हम अच्छे से पका लेंगे तो यहां पर मसालों को पकाने के लिए थोड़ा सा हम पानी एड कर देंगे ताकि मसाला जो है जले ना और अच्छे से यह पक भी जाए तो इस जार में हमने पेस्ट रेडी किया था उसी को थोड़ा स पानी से साफ करके पानी हम इसमें एड कर देंगे और इसको लीड लगा देंगे ताकि जो मसाला वो इधर उदर चिटके ना तो यहां पर लीड लगाते हुए हम इसको चला लेना है और जैसे यह तेल छोड़ देता है हमें इसमें जो हमने कठल और आलो को बॉइल करके रख डाल देना है और और अलो कठल के साथ भी हमें अच्छे से मसालो को मिक्स कर लेना है अचो कि यहां पर तरस सा इन हैंस करने के लिए आप तो छाज चीनी है अच्छाब से में नहां कर दीजिए वा ऐसां पर हमें कठल और आलो जो हम पहले बॉ выглядит घर दिया है आलो हमारा तो मिक्स करते हैं और उसके बाद हम इसको 2-3 मिइंट के लिए कि मसालों के साथ पका लेना है यहां पीर लेड लगा देंगे और दो-ौसे-3 मिइंट के बाद हम लीड अटा के देखेंगे मसाल अच्छे से मिक्स हो गया है कि इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे और गस की फ्लेमि को हाई कर देंगे देन इसमें पानी यहाइट कर देंगे आप अपने अक्वर्डिंग पानी यूज कीजिए ग्रेपी पतपा चाहिए यश हतिस गाढ़ा चाहिए तो यहाँ पर पहले मैंने इक relative बान पानी आड़ कर दिया है और आदा ग्लास पानी आड़ करूंगी क्योंकि हमने सारा पेस्ट यूज किया है तो जो ग्रेवी है थोड़ा सा ठीक हो जाएगा ठंडा होने के बाद और इसको अच्छे से लीड लगा देंगे बॉयल आने के लिए तो जैसे इसमें बॉयल आ जाता है तो आप इसको बॉयल करता है दो से तीन मिंट के लिए पकने दे जैसे ही रेडि हो जाता है आप इसमें दनियापता भी आट कर सकते हैं लेकिन मेरे पाद दनिया पता नहीं था तो इसलिए मैंने आड नहीं किया है तो इसमें दनिया पत्ता एड़ कर दिचалась यह थो so much for watching, bye-bye!